तो देखो बच्चों, हमने जो पहले पढ़ा था उसमें जो जो रेड पैडलर था, RATTRAP वाला था, वो घूम फिर करके जो है वह एक राम जो आयरन वर्क थी वहाँ पर वो चला जाता है। तो वहाँ पर जाने के बाद जो है वह उससे जो वहाँ का एक आयरन मास्टर था उससे बातचीत करता है, तो रहने के लिए बात करता है, तो ऐसा कुछ नहीं देख पाता उसको, वो चला जाता है, वह वहीं पर रहता रह जाता है। अब वहाँ पर क्या हुआ था बच्चों, वो आता है जो मेन था आयरन मास्टर, मालिक जो था मास्टर आयरन, आयरन मास्टर था, वो वहाँ पर आकर के उसको देख के उसका अपना दोस्त समझ बैठता है। तभी उसको बोलता है कुछ ना कुछ, जैसे बात हुई थी ना, yes God knows things have gone downhill with me he said. उसने कहा कि भगवान जानता है मेरे साथ जो कुछ भी हुआ है, मेरे साथ जो कुछ भी गड़बड़ हुई उन सब के बारे में। तो बात कर रहे हैं दोनों। You should not have resigned from the regiment said the iron master. Iron master ने कहा कि तुम्हें रेजिमेंट से जो है रिजाइन नहीं देना चाहिए था, कि तुम्हें नौकरी में इस्तीफ़ा नहीं देना चाहिए, उस आयरन मास्टर ने कहा। That's was the mistake, ये गलती, गलती थी। If only I had still been in the service at the time, गलती थी भाई, वो ऐसे बता रहा अगर मैं उस समय सेवा में होता, उस समय ऐसा होता तो ऐसा कभी नहीं करता, मतलब बात ऐसे ही बोलेगा। Well now of course you will come, कहाँ गया लाइन, हाँ, I still been service at the time, I it never should have happened, तो ऐसा कभी नहीं करता। Well now of course you will come home with me, अब तुम कोई बात नहीं, तुम ऐसे करो, तुम मेरे साथ जो है मेरे घर पर चलो। तो उसको ऐसे बात करके वो अपने घर पे ले जाने के लिए इनवाइट कर देता है। अब वो घर पे जाएगा उसके साथ में, तो घर पे जाने के बाद में क्या होगा क्या नहीं होगा, वो व्यक्ति अपने आप में क्या सोच रहा है उसको देखते हैं। To go along to the manor house and be received by the owner like an old regiment, regimental comrade, that's however did not please the tramp. अब जो घुमक्कड़ था वो क्या बोल रहा है कि इस तरह से कोई मैनर हाउस अपने जो कोई सामंत समझ लीजिए जिसको बोला जाता है सामंत, तो वो क्या आ रहा है अपने घर पे लेकर के जाता है कोई मालिक अपने पुराने रेजिमेंट के साथी को, और वहाँ पर उसका स्वागत करना चाहता है। तो एक जो घुमक्कड़ जो है था उसको ये बात जो है अच्छी नहीं लगी। Please do not please the tramp, घुमक्कड़ को ये बात जो थी वो अच्छी नहीं लगी कि ऐसा कैसे हो सकता है, ठीक है ना, मतलब इनवाइट किया उसको। अब देखो क्या होता है उसको हम आगे देखते हैं। तो वो बोलता है no I could not think of it, नहीं मैंने इसके बारे में कुछ सोचा ही नहीं। भाई उसने तो कह दिया भाई मेरे साथ चलो, बोले मैंने ऐसा नहीं सोचा है। से लुकिंग क्वाइट अलार्म्ड, थोड़ा सचेत होते हुए, मतलब थोड़ा डरा हुआ था ही तो, तो डर था उसके अंदर, थोड़ा डर से भयभीत होकर के ये बात बोला। He thought of the of the thirty kroner. अब देखो बच्चों वो थर्टी क्रोनर थे ना जो उस क्रॉप्टर से चुरा के लाया था, वह उस तीस क्रोनर के बारे में सोचने लगा।
To go up to the manor house, अगर मैं इसके घर पे चला जाता हूँ, मतलब तो इसको सोच रहा है कि अब मैं अगर उसके मैनर हाउस में, मतलब स्वयं मैनर हाउस सामंत का घर बोलते हैं इसको, घर पे चला जाता हूँ तो would be like throwing himself, तो इसका मतलब क्या होगा, स्वयं को जानबूझकर, वॉल्टरिंगली जानबूझ इनटू the lions Dane, जैसे किसी शेर की मांद, जो डैन होती है बच्चे होते हैं गुफा, मतलब शेर की गुफा में प्रवेश कराने के समान होगा। He only wanted a chance to sleep here in the forge, वह केवल चाहता था उस कारखाने में कुछ पल के लिए सोना चाहता था, जहाँ पर वो आया था ना, तो बस उस कारखाने में कुछ पल के लिए वो आराम करना चाहता था, बस यही सोच करके वो वहाँ पर आया था, ऐसा उसने सोचा ही नहीं था। And then sneak away as incons inconspicuously as possible, वो कह रहा है फिर इनकॉन्स्पिक्यूअसली मैं चुपचाप, क्या हो जाएगा कि चुपचाप वहाँ से जो बिना किसी को बताए, बिना किसी को दिखाई दिए वहाँ से वो चला जाएगा, ऐसा उसने सोचा। The iron master assumed that he felt embarrassed because of his miserable cloth. अब उसने देखो अज्यूम्ड किया, मतलब अंदाज़ा लगाया उस आयरन मास्टर ने कि ये क्यों नहीं जाना चाह रहा था। तो क्या था कि वो एम्ब्रेस्ड हो रहा था, मतलब शर्मिंदा हो रही थी उसको, क्योंकि उसके कपड़े जो थे ना वो मिसरेबल क्लॉथिंग थे, यानी कि फटे पुराने से कपड़े पहना था, इसलिए उसको शर्म आ रही थी। तो ऐसा उसको आयरन मास्टर को लगा। तो फिर क्या बोलता है, please don't think that I have such a fine home that you can not show yourself here. वो कह रहा है प्लीज़ डोंट थिंक, कृपया ऐसा मत सोचो, उसको बात कर रहा है ना, कृपया ऐसी बातें मत सोचो कि जो मेरा घर है ना, I have such a fine, मेरा घर बहुत अच्छा है, you can show yourself, क्या कह रहा है, you can show yourself here, कि तुम वहाँ पर चलो, मेरा घर जो है बहुत अच्छा है और जो भी बात होएगी हम घर पे चल के करेंगे, यानी अच्छा घर है तो वहाँ अपने आप को तुम वहाँ पर किसी प्रकार की तुम प्रेजेंट नहीं कर रहे हो, कहते ना show yourself. He said Elizabeth is dead, कि उसकी पत्नी एलिजाबेथ थी आयरन मास्टर की, जो मर चुकी थी। As you may already have heard, तुमने इस बात के बारे में पहले सुन रखा होगा। माई बॉयज़ आर अब्रॉड, वो सोच रहा कि घर पे जाऊंगा तो मैं कैसे अपने आप को प्रेजेंट करूंगा बच्चों के सामने, उसकी बीवी के सामने, और मेरा जो लड़का है वो अब्रॉड में रहता है। And there is no one at home except my oldest daughter, मेरी सबसे छोटी बेटी है, उसके अलावा घर में कोई नहीं रहता, एंड my self, और मैं खुद रहता हूँ। ऐसी बात उसने जो है बच्चों बताई। अब क्या होता है, we we were just saying that it was too bad, हम ये सब बात कर रहे हैं, it was too bad we did not any company for Christmas. मतलब वो कह रहा है, अपने आप बात कर रहा है कि हमारे लिए तो अच्छी बात होगी कि हमारे साथ क्रिसमस के शाम गुजारने के लिए हमारे साथ कोई रहेगा, तो ये ख़राब बात थी, मतलब बोल रहा है बैड थिंग थी एक तरह से कि क्रिसमस की शाम हमारे पास कोई नहीं था, लेकिन अब तो अच्छी बात हो गई। Now come along with me, अब मेरे साथ चलो, and help us make the Christmas food disappear and little faster. क्या बोल रहा है, हमारे साथ चलो, क्रिसमस की शाम अच्छे से खाना खाएँगे, तो तुम हमारी मदद करो, हमारे साथ चलो, हम उस घर में अच्छे से क्रिसमस मनाएँगे। क्या होता है देखो आगे। But the stranger said no, किंतु उस अजनबी ने कहा नहीं जाऊंगा। एंड नो नहीं, and said again and again no. And the iron master saw that he must give in. अब उसने सोचा आयरन मास्टर ने क्यों ना इसको भी यहीं पे छोड़ देना चाहिए, बोले नहीं तो जा तो नहीं रहा है, अब क्या मतलब इसको लेकर के चलना मतलब। तो उसने सोच लिया। It looks as though Captain Von Stanley, मतलब अब जो उसको जो लग रहा था ना वो कैप्टन वॉन स्टैनले स्टैनले था, ऐसा लगता है कैप्टन वॉन स्टैनले जो था ना वो क्या करना चाहता था, prefer to stay with you tonight, with with you tonight, कि वो आज रात ही यहीं रहना चाहता है। मतलब कहते हैं ना स्टैनले आज तुम्हारे साथ यहीं रहना चाहता है, तो वो थोड़ी सी अपने आप स्टर्जन स्टॉर्म ये बात कहने की होती है, उसने अपने आप को ये बात कह रही है, किससे बोली, जो लोहार था ना उसके लिए। तभी क्या होता है, he said to the master blacksmith and turn on his heel, और वह अपना पैर घुमाया, मतलब एड़ी घुमाई और रवाना हो गया, चला गया वहाँ से। अब जाता है तो देखो कौन आता है, क्या होता है उसको देखते हैं। But he laughed to himself as he went away, जब वो गया तो वो हंसने लगा। And the blacksmith who knew him, blacksmith जो कि उसे जान गया, understood very well that he had not said his last word, कि उसने अंतिम शब्दों में कुछ नहीं बोला था। वो हंसा था केवल, लेकिन उसे समझ में, समझ में तो आ गया था, वो कुछ नहीं बोला बोला था। हम्म। उसके बाद क्या होता है, it was not, it was not more than half an hour, आधा घंटा भी नहीं हुआ था, मतलब थर्टी मिनट नहीं हुआ, before they hear the sound of a carriage, तब उन्होंने एक गाड़ी की आवाज़ सुनी, कैरिज व्हील गाड़ी के पहियों की। आउटसाइड द फोर्ज, कहाँ, कारखाने के बाहर एक गाड़ी आई। And a new guest came in, एक नया मेहमान अंदर आया। But this time it was not iron master, यह आयरन मास्टर नहीं था। He had sent his daughter, उसने अपनी बेटी को भेजा था। अपेरेंटली होपिंग that, ये उम्मीद के साथ कि क्या, that she would have better power of persuasion than he himself. Persuasion मनाने कि उसके बेटी में ज़्यादा मनाने की अत्यधिक ताकत है, पावर है, शक्ति है उससे ज़्यादा। तो अपनी बेटी को लेने के लिए उसको भेजा उस व्यक्ति ने, आयरन मास्टर ने। She entered followed by a वैलेट। बच्चों ये क्या है? ये टी है, ध्यान रखना। वैलेट का मतलब होता है बच्चों नौकर, ठीक है। तो क्या किया उसने? उसने प्रवेश किया अपने नौकर के साथ, carrying on his arm a fur big coat, एक लंबा सा कोट लेकर के आए थे। She was not at all pretty, वह इतनी सुंदर नहीं थी, बट सीम्ड मॉडेस्ट, वह विनम्र एंड क्वाइट शाई, थोड़ी शर्मीली सी लगती थी, मतलब अच्छी दिखने में वो लड़की बहुत अच्छी थी। अब क्या होता है देखो, जब वो उसको लेने के लिए उसकी, वो तो खुद तो लेके गया नहीं, और उसकी बेटी उसको लेने के लिए आई और वो भी अपने नौकर के साथ आई, थोड़ी शर्मीली सी थी और थोड़ी मतलब शायद होता है संकोची टाइप इसको कहते हैं, वैसी वो दिखाई दे रही थी। In the forge everything was just as it had been earlier in the, in the evening. अब कारखाने के अंदर सब लोग जो थे वैसे ही थे जैसे शाम के समय हुआ करते थे, वे सुबह के समय थे वैसे ही शाम के जैसे ही थे। The iron master, the master blacksmith and his apprentice, उसके प्रशिक्षु और जो लोहार था वो, sat still sat on their bench, वो अपनी टेबल बैठे हुए थे। And iron and charcoal still glowed in the furnace, भट्टी में जो है लोहा और कोयला डाला जा रहा था। द स्ट्रेंजर हैड, अब जो अजनबी था वो अजनबी के पास जाएगी, उससे उस क्या होता है उसको देखते हैं। देखिए समझ में सबको आ रहा होगा। The stranger stretch himself on out on the floor, मतलब फर्श पे वो था, लेटा हुआ था। And lay with a piece of pig iron, pig iron तो बच्चों कच्चा लोहा जिसको हम बोलते हैं ना, वो अपने सिर के पीछे लगाए हुए था और वहाँ पर आराम कर रहा था। कौन कर रहा था? वही व्यक्ति। कौन सा? हाँ, जिसको उसके पिताजी ने आर्मी का आदमी समझ लिया था। Under his head and his hat pulled down over his eyes, और तभी उसकी आँखों पे से टोपी हटाई गई। As soon as the young girl caught sight of him, तभी उसकी नज़र एक युवा लड़की पर पड़ी। She went up and lifted his hat, वह उसके पास गई और उसने उसकी टोपी हटाई। The man was evidently used to sleeping, वो व्यक्ति सो रहा था। विद वन आई ओपन, उसने एक आँख खोली। He jumped abruptly and seemed to be quite frightened, वह जल्दी से झटके से खड़ा हुआ और डर गया। मैं डरता ही डरता हुआ अचानक से जब उसके सामने गई जब वो लड़की। अब क्या होता है देखो, हम्म, यहीं से देखते हैं। वो अपना नाम बताती है उसको जा करके, तो वो क्या कहते हैं, my name is Adela Williamson, बोले मेरा नाम एडला विलियमसन है। And the younger and said the younger, उस युवा लड़की ने कहा, मतलब युवती ने कहा, my father came home, मेरे पिताजी घर आए, and said that you wanted to sleep here in the forge, और मुझे बोले कि तुम कारखाने में सोना चाहते हो, टू नाइट, आज रात्रि। And then he I asked permission to come, फिर मैंने उससे कहा मतलब अनुमति मांगी टू कम आने के and bring you home to us और हमारे साथ घर ले जाने के लिए मैंने उनसे अनुमति मांगी। I am so sorry captain captain मुझे खेद है, दुख है that you are having such a hard time कि आपका ये समय जो है थोड़ा बुरा समय चल रहा है। तो देखो बच्चों, वो उसको लेने के लिए आ गई। कौन? विलियमसन। ध्यान रखना, एडला विलियमसन लेने के लिए आ गई। और लेने के लिए आने के बाद में जो है उसको घर लेकर के जाएगी और उससे बातचीत करेगी, क्या करेगी वो देखेंगे। ठीक है, तो देखो क्या होता है। टाइम बता दी। She looked at him compassionately with her heavy eyes. अब वह जो थी उसके साथ तो आई गई, अब वह उसके बड़ी सहानुभूतिपूर्ण, कंपेशनेटली सहानुभूतिपूर्ण देखने लग गई और जो होता है ना हैवी आइज, भरी आंखों से। And then she notice that the woman was afraid, the man was afraid. तभी उसने पता कर लिया कि वो आदमी झूठा भी था, मतलब डरा हुआ था, सॉरी क्या था, अफ्रेड, डरा हुआ था। आइदर शी थॉट, या either he has stolen something, या फिर उसने कोई चोरी की है। Else has escaped from jail, और वो बचना चाहता जेल से। शी थॉट, उसने सोचा, एंड एडेड क्विकली, और बोली, you must be sure captain, आप विश्वास कीजिए captain, that you will be allowed to leave us just as freely as you come. जब आप चाहोगे आपको जो है छोड़ दिया जाएगा, आप हमारे साथ चलिए। Only please stay with us over Christmas evening, केवल आप हमारे साथ क्रिसमस की शाम तक आप रुकिए, यानी क्रिसमस की जो बर्थडे हम सेलिब्रेट करेंगे बस वो सेलिब्रेट करने के लिए रुकिए। शी सेड दिस, उसने ऐसा बोला, in such a friendly manner, एक मित्रवत तरीके से, that the trap rat trap peddler must have left confidence in in her, ताकि वो उसके विश्वास में आ जाए। It would never have occurred to me that you would bother with me yourself miss, he said, I will come at once. उसने कहा कि ऐसी तो कोई बात नहीं है कि आप मुझे ले जा रही हैं। उस व्यक्ति ने कहा कि आपने मेरे साथ मित्रतापूर्ण बात की है, चूहेदानी बेचने वाला हूँ मैं, और अपने आप में कह रहा है ये बात तो कहते हैं फ्रेंडली मैं मित्रवत तरीके से उसने कहा। और फिर उसके बाद में ऑक्यूड बॉदर मी, तो उस व्यक्ति ने क्या किया, जाने के लिए वो तैयार हो जाता है। ठीक है, मतलब उसको लगा ऐसा क्या बात का कि वह ये, मतलब ऐसा कोई आया नहीं था, कोई सहानुभूतिपूर्ण तरीके से उससे बात नहीं थी, इसलिए वो परेशान परेशान होएगा वो। तो उसको बोलता है कि ठीक है कोई बात नहीं है, मैं आपके साथ चलने के लिए तैयार हो जाता हूँ। कहने का मतलब कहता है कि वो बोल रहा है कि मेरे दिमाग में ऐसी कोई बात नहीं आई थी, क्या शी से ये वाला, it would never occurred have to to me that you would bother me miss, कि आप मेरे बारे में स्वयं मेरे बारे में चिंता कर रही है, ऐसी मेरी कोई बात, मेरे दिमाग में ऐसी कोई बात नहीं आई थी। ठीक है, और मेरी वजह से क्या करेंगे आप खुद को परेशान करेंगी। तो वो क्या होता है, चलने के लिए उनके साथ तैयार हो जाता है। तो वो तैयार हो गया बच्चों, अब उनके साथ जाएगा तो क्या होगा उसको हम देखते हैं अगली क्लास के अंदर। तब तक आप अपनी क्लास को, हम क्लास को रेगुलर रखते हैं तो आप इसको पढ़ते रहिए। ठीक है बच्चों, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक गुड डे, गुड बाय।